नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी सामने आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hanuman जी के बारे में। आज शनिवार का दिन है दोस्तों और hanuman जी के बारे में हम आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। hanuman जी का एक पाठ आता है बजरंग बाण। बजरंग बाण आप सभी ने किया होगा और आप सभी ने सुना होगा बजरंग बाण के बारे में, बट काफ़ी लोग बहुत ज़्यादा गलतियां कर देते हैं बजरंग बाण को करते समय। किसी को सही तरीका नहीं पता बजरंग बाण करने का या सही समय नहीं पता बजरंग बाण करने का, और इसी कारण से गलतियां करते हैं और इसी कारण से उसका पूरा फल हमें नहीं मिल पाता है। कल मेरे पास काफ़ी कॉल्स भी आए कि सर कल शनिवार है, हम बजरंग बाण आरंभ करना चाहते हैं, क्या हम आरंभ कर सकते हैं, क्या सही समय है, किस तरह से करना चाहिए। तो मुझे लगा कि मुझे वीडियो बनाना चाहिए जिससे कि आप सभी को इसके बारे में पता चल पाए और आप सभी इसको सही तरह से समझ पाए। बजरंग बाण को करने का, बजरंग बाण के पाठ को करने का सही तरीका क्या है, ये हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में। बजरंग बाण को करने के लिए आपको शुक्ल पक्ष के पहले मंगलवार को चुनना चाहिए। शुक्ल पक्ष के पहले मंगलवार से बजरंग बाण का पाठ शुरू करना सबसे ज्यादा अच्छा माना जाता है। इसी के साथ बजरंग बाण को करते समय क्या-क्या चीजें आपको ध्यान रखनी चाहिए और क्या-क्या मेथड आपको यूज करना चाहिए, क्या तरीका आपको फॉलो करना चाहिए, ये मैं आपको अभी इस वीडियो में बता देता हूं। बजरंग बाण को करते समय, बजरंग बाण जैसे आपको मंगलवार से शुरू करना है, आप सोमवार को ही सारी सामग्री इकट्ठी कर लीजिए कि क्या सामग्री आपको रखनी है बजरंग बाण में। बजरंग बाण को शुरू करते समय सुबह सुबह मंगलवार के दिन नहा धो के, सूर्योदय से पूर्व नहा धो के आपको यहाँ पर आ, स्नान आदि करके और लाल कलर के वस्त्र पहन के या ऑरेंज कलर के वस्त्र पहन के तैयार होना है। इसी के साथ जहां पर भी आपको बजरंग बाण करना है वहां पर आप अच्छे मुहूर्त में hanuman जी की स्थापना कर दें। उसके बाद hanuman जी की स्थापना करने के बाद वहां पर लाल कलर का आसन आप जरूर बिछाएं। लाल कलर का आसन बिछाने के बाद आप उस पर बैठें और सबसे पहले बजरंग बाण शुरू करने से पहले एक आ, hanuman जी की आप आ, पूजा कर लें, hanuman जी को प्रसाद चढ़ा दें, hanuman जी के वहां पर दिया लगा दें। और दिया लगाने के बाद दिया ध्यान रखिएगा घी का होना चाहिए या सरसों के तेल का होना चाहिए। और दिया लगाने के बाद आप एक संकल्प लें। सबसे पहले संकल्प में क्या होना चाहिए? संकल्प में होना चाहिए कि आप कितनी बार बजरंग बाण करना चाहते हैं और कितने दिन तक बजरंग बाण करना चाहते हैं। इसका एक संकल्प लेते हैं। संकल्प लेने का पूरा तरीका क्या है, अगर ये आप जानना चाहते हैं तो इसके लिए आप मुझे कमेंट में मैसेज कर सकते हैं या आप मुझे Whatsapp पर मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको वहां पर डिटेल में बताऊंगा। अदरवाइज यहां पर वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा।
तो संकल्प लेने के बाद आपको क्या करना है, संकल्प लेने के बाद आपको बजरंग बाण का पाठ करना है। संकल्प के साथ साथ आप ये भी देखें कि आप कितनी बार करना चाहते हैं। आप 11 बार, 21 बार या 108 बार ये पाठ करना चाहते हैं। जितनी भी बार पाठ करना चाहते हैं उतनी बार आप काउंटिंग के लिए चावल के दाने एक काम में ले सकते हैं या रुद्राक्ष की माला काम में ले सकते हैं या कोई भी चंदन की माला अगर आपके पास हो तो वो भी आप काम में ले सकते हैं। इसी के साथ बजरंग बाण के पाठ में सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ आती है, वो आती है राम जी की सौगंध। राम जी की सौगंध हम दिलाते हैं, हम लेते हैं, जिससे कि हम जो पाठ कर रहे हैं उसमें कोई भी गलती हम नहीं करेंगे और जो पाठ हम जिस उद्देश्य से कर रहे हैं उस उद्देश्य को पूरा करने में hanuman जी हमारी मदद मदद करें, hanuman जी हमारी सहायता करें, ये हम आ, संकल्प लेते हैं। इसके बाद हम बजरंग बाण का पाठ यहाँ पर शुरू करते हैं। तो बजरंग बाण का पाठ शुरू करने की ये एक प्रॉपर विधि है। बजरंग बाण का पाठ करते समय और भगवान को भोग लगाते समय आप अगर लड्डू का भोग लगाते हैं या अगर आप मौसमी फल का भोग लगाते हैं तो बहुत अच्छा शुभ माना जाता है। ध्यान रखिएगा, पाठ करते समय बीच में उठते नहीं हैं, बीच में किसी भी तरह का रुकावट ना हो, इसका विशेष ध्यान रखिएगा आप। और साथ ही साथ शांति से और शांत माहौल में बैठ के पाठ करें तो आपको ज़्यादा फोकस मिलेगा, ज़्यादा आप फोकस रहेंगे और ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा और पाठ भी आपका ज़्यादा सक्सेसफुल यहाँ पर होगा। बजरंग बाण का पाठ किसी और को नीचा दिखाने के लिए, किसी और का नुकसान करने के लिए या किसी भी गलत धारणा से नहीं किया जाता है। अगर आप बजरंग बाण का पाठ किसी और को नुकसान पहुंचाने के लिए करते हैं तो वहां पर आपको नुकसान होने की संभावनाएं काफी ज्यादा रहती है। दोस्तों ध्यान रखिएगा, बजरंग बाण के पाठ का नियम जितना अच्छा होता है और जितना सिंपल है और जितनी अच्छे से आप उसको पालन करेंगे उतना ही फल आपको उसमें अच्छा मिलेगा। पाठ करते समय ध्यान आपका इधर उधर डाइवर्ट ना हो, इसका आप विशेष ध्यान रखें। बजरंग बाण का पाठ करते समय किसी भी तरह से कोई व्यवधान ना हो, इसका विशेष ध्यान रखें। बजरंग बाण का पाठ करते समय कौन से वस्त्र जो मैंने आपको बताए हैं वही वस्त्र आप पहने, कोई अलग सा कलर पहन के आप ना बैठे हैं पाठ में, इसका आप विशेष ध्यान रखें। बजरंग बाण का पाठ किन महत्वपूर्ण कामों के लिए किया जाता है ये मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले और सबसे महत्वपूर्ण काम, अगर आपके विवाह में कोई बाधा आ रही है, अगर आपके शादी में कोई रुकावट आ रही है और शादी आपकी नहीं हो पा रही है तो आपको बजरंग बाण का पाठ करना चाहिए।
बजरंग बाण का पाठ अगर आप करते हैं तो यहाँ पर आपको फायदा मिलता है। अगर आपकी नौकरी में कोई परेशानी आ रही है और काम के कार्यस्थल पर अगर आप लोग लोगों आपको परेशान कर रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा रुका अनकंफर्टेबल फील हो रहा है एट द वर्क प्लेस, तो आप यहाँ पर बजरंग बाण का पाठ कर सकते हैं। अगर कोई बहुत लंबी बीमारी है, काफ़ी लंबे समय से कोई बीमारी है और वो बीमारी आपकी ठीक नहीं हो रही है, तो यहाँ पर आप बजरंग बाण का पाठ कर सकते हैं। अगर आपने नया मकान लिया है और मकान में ग्रह शांति चाहते हैं, मकान में सुख शांति चाहते हैं, तो आप यहाँ पर बजरंग बाण का पाठ कर सकते हैं। और स्पेशली अगर आप मांगलिक हैं, अगर आपके मंगल दोष है और आप मंगल दोष का निवारण चाहते हैं, तो आप सात मंगलवार कंटिन्यू बजरंग बाण का पाठ करें, आपके मंगल दोष में कहीं ना कहीं आप देखेंगे राहत मिलेगी और आपका जो जीवन दिनचर्या है, जो जीवन शैली है, वो आपकी और भी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि जो बजरंग बाण के बारे में मैंने आपको बताया है और करने की जो तरीका मैंने आपको बताया है, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा सहायता मिलेगी। और जब भी आप बजरंग बाण करेंगे तो आपको सही तरीका यहाँ पर करेंगे, सही तरीका फॉलो करेंगे और सही एनर्जी आपको यहाँ पर फील होगी। साथ ही साथ बजरंग बाण को सिद्ध अगर आप करना चाहते हैं तो आप इसके लिए मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं बजरंग बाण को सिद्ध करके आपको दे सकता हूं और बजरंग बाण को सिद्ध करने का तरीका आपको बता सकता हूं, ताकि बजरंग बाण को सिद्ध करने के बाद आप कहीं पर भी उसे यूज़ कर सकते हैं और आप अपने सारे कामों में जो आई रुकावट है उसे जल्दी से जल्दी समाप्त करने की कोशिश कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं ये वीडियो में जो जानकारी मैंने आपको दी है इससे आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। एंड प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो पहुंचाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग बजरंग बाण का पाठ अच्छे से कर पाएँ और इससे होने वाले फ़ायदों को अच्छे से ले पाएँ। धन्यवाद।